राधे राधे, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, नवरात्रि पर माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। इस दौरान देवी भक्त माँ के पूरे विधि विधान से पूजा अर्चना करते हैं और व्रत उपवास भी रखते हैं। कुछ लोग नवरात्रि के पूरे नौ दिनों तक व्रत रखते हैं तो कुछ लोग पहला और आखिरी व्रत रखते हैं। दोस्तों, नवरात्रि के दौरान खान पान का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि नवरात्रि का व्रत नौ दिनों तक चलता है और नौ दिनों में आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, ये जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि व्रत के दौरान ऐसी कई चीज़ें हैं जो आपको नहीं खानी चाहिए और आप जाने अनजाने में उन चीज़ों का सेवन कर लेते हैं और आपका व्रत खंडित हो जाता है। इसीलिए आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि आपको नवरात्रि में नौ दिनों के व्रत में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, आपको किस आटे का इस्तेमाल करना चाहिए और कौन सी सब्जी और कौन से फल खाने चाहिए, साथ ही आपको किस तेल में खाना पकाना है और कौन से नमक का इस्तेमाल करना चाहिए। इस वीडियो में आपको आपके नवरात्रि के व्रत का खान पान कैसा हो, उसके क्या नियम है, ये जानकारी मिलेगी। सबसे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जो हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे कि आप नवरात्रि के व्रत में क्या-क्या खा सकते हैं। तो बात करें आटे की, तो आप आटे में सिंघाड़े का आटा प्रयोग कर सकते हैं। आपको बता दें कि सिंघाड़े के आटे का व्रत में खाना बहुत शुभ होता है। आप सिंघाड़े के आटे की पूरी, हलवा आदि बनाकर खा सकते हैं। आप चाहें तो सिंघाड़े के आटे की पकौड़ी भी बनाकर खा सकते हैं। इसके अलावा आप कुट्टू के आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आप कुट्टू के आटे से भी हलवा, पूरी या खिचड़ी बनाकर खा सकते हैं। इसके अलावा आप राजगिरा का आटा भी खा सकते हैं। साथ ही साथ आप साबूदाना का इस्तेमाल भी नवरात्रि के व्रत में कर सकते हैं। आप साबूदाना का पापड़ और खीर बनाकर खा सकते हैं। इसके अलावा समा के चावल की खिचड़ी बनाकर खा सकते हैं। दोस्तों, नवरात्रि में ड्राई फ्रूट्स से बनी चीज़ें बहुत ज़्यादा खाई जाती है। आप व्रत के दौरान मूंगफली, मखाना तलकर खा सकते हैं। इसके अलावा ड्राई फ्रूट्स में आप काजू, बादाम, पिस्ता, मूंगफली, खरबूजे के बीज, किशमिश, अखरोट आदि का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब बात करें मसालों की तो मसाले में आप जीरा, जीरे का पाउडर, काली मिर्च और उसका पाउडर, हरी इलायची, लौंग, सूखे अनार के बीज, इमली का इस्तेमाल कर सकते हैं। और नमक में आप सेंधा नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप चीनी, शहद, गुड़ इस्तेमाल कर सकते हैं और आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें सब्जियों की तो आप व्रत में शकरकंदी, आलू, अरबी, कद्दू, पालक, लौकी, खीरा, ककड़ी, गाजर आदि खा सकते हैं। इसके अलावा कच्चा केला, टमाटर, हरी मिर्च, हरा धनिया और अदरक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप आलू के चिप्स बनाकर फ्राई करके भी खा सकते हैं या आप आलू की सब्जी, दही आलू या फिर टमाटर आलू की सब्जी बनाकर खा सकते हैं। आलू और पनीर के कोफ्ते भी बनाकर खा सकते हैं या फिर आप व्रत वाली कढ़ी और चीले भी बनाकर खा सकते हैं। और अब बात करें फल की तो आप केला, अंगूर, संतरा, पपीता, खरबूजा, अनार, आप हर तरह के फल खा सकते हैं। इसके अलावा आप दूध, दही, पनीर, घर में बना हुआ मक्खन और घी आदि का सेवन कर सकते हैं। और बात करें कुकिंग ऑयल की तो आप व्रत का खाना शुद्ध देसी घी में या फिर मूंगफली के तेल में या फिर बादाम के तेल में बनाएं। और आप लिक्विड में फलों का जूस, सूप, दूध, चाय, कॉफ़ी या ग्रीन टी भी ले सकते हैं। तो चलिए अब हम जानते हैं कि आपको नवरात्र के व्रत में क्या नहीं खाना चाहिए। आपको इस दौरान इन चीज़ों को खाने से बचना चाहिए। तो दोस्तों, आप व्रत में व्रत के दौरान प्याज और लहसुन का प्रयोग ना करें। इस दौरान घर का कोई सदस्य मांस मदिरा का प्रयोग ना करे और व्रती को सफ़ेद नमक का इस्तेमाल भूल कर भी नहीं करना चाहिए। आप व्रत के दौरान हल्दी, हींग, सरसों का तेल, मेथी दाना, गरम मसाला का इस्तेमाल नहीं करें। ना ही आपको रिफाइंड तेल या सोयाबीन तेल या सरसों के तेल में खाना पकाना चाहिए। इसके अलावा व्रत के दौरान दाल, चावल, आटा, बेसन, मैदा आदि का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आपको बता दूं, नवरात्रि के दौरान आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आपके नौ दिन आसानी से कट जाएं। आपको व्रत के दौरान खूब पानी पीना चाहिए। आप नारियल का पानी, दूध और।
ताज़े फलों के रस जैसे तरल पदार्थों को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें और एक चीज़ का ध्यान रखें कि आप व्रत में बाहर की मिठाई ना खाएं, आप घर पर बनाई गई मिठाई का ही सेवन करें, क्योंकि बाहर की मिठाई में मिलावट होती है। आप घर पर ही बना कर के खाएं। इसके अलावा बाज़ार में व्रत वाली नमकीन या चिप्स भी मिल जाते हैं, लेकिन ये पैकेट वाली चीज़ें आपके उपवास को भंग कर सकती हैं, इसीलिए आप घर में बनाई हुई व्रत वाली नमकीन का ही सेवन करें। इसके अलावा आप मार्केट में मिलने वाले डिब्बे वाले जूस का भी इस्तेमाल ना करें और आप घर पर ही बनाकर जूस का इस्तेमाल करें। इसके अलावा व्रत के दौरान मूली का सेवन भी वर्जित होता है। दोस्तों, नवरात्रि का व्रत माँ दुर्गा को प्रसन्न करने का समय है, इसलिए आप इन दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा अपना ध्यान पूजा पाठ में लगाएं। आप नवरात्र के नौ दिनों में देवी दुर्गा के मंदिर जाकर पूजा पाठ करें, घर पर भी कलश स्थापना करें, माँ दुर्गा के मंत्रों का जाप करें। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी जो कि नवरात्र के व्रत में आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो आपको व्रत करते समय इन बातों का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।